IIT के ऊपर मैंने दो तीन वीडियो बनाई है, सभी पे आप सभी का बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा, तो सबसे पहले तो उसके लिए thank you. बहुत सारे स्टूडेंट उस वीडियो में कमेंट किए थे कि IIT की फीस बहुत ज़्यादा है और भाई ऑब्वियस थोड़ी तो ज़्यादा है, सभी लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन उसका भी मैंने तरीका बताया था कि कैसे आप अफोर्ड कर सकते हो, तो आप उस वीडियो को देख लीजिएगा। सबसे पहले इस वीडियो में हम लोग जान लेते हैं कि वो कौन सा IIT इंस्टीट्यूट है जिसकी फ़ीस सबसे कम है। तो दोस्तों अगर आपको भी जानना है तो आप इस वीडियो के साथ चिपक के बैठे रहिए, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, कम समय में आपको बता दूंगा। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए। देखो गाइस, IIT सभी को पता होगा कि IIT क्या होता है, लेकिन फिर भी बता देता हूँ। अगर आपको इंजीनियरिंग करनी है तो दोस्तों IIT इंडिया का बेस्ट इंस्टीट्यूट है। IIT यानी कि इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। अगर आप IIT से इंजीनियरिंग कर लेते हो तो दोस्तों समझ जाओ कि आपकी लाइफ पूरी तरीके से सेट हो जाएगी। IIT में एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले आपको जेईई मेंस का एग्जाम देना होता है, उसके बाद दोस्तों आपको जेईई एडवांस का देना होता है। पूरी डिटेल के लिए, एग्जाम पैटर्न के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं, वहाँ पे ऑलरेडी वीडियो बनाई जा चुकी है, तो इसमें मैं वो सारी चीज़ें रिपीट नहीं करूँगा। देखो गाइस, IIT हमारे देश में टोटल तेईस करीब IIT college है, IIT इंस्टीट्यूट है। अगर हम लोग सबसे पुराना IIT college की बात कर ले तो वह है IIT खड़गपुर। लेकिन अगर हम लोग बात कर लेते हैं देश का नंबर वन IIT इंस्टीट्यूट, तो वो दोस्तों IIT खड़गपुर नहीं है, IIT खड़गपुर पाँचवें नंबर पर आता है। तो भाई पहले नंबर पे कौन आता है? तो पहले नंबर पर आता है IIT मद्रास यानी कि IIT चेन्नई। दूसरे नंबर पर कौन आता है? तो दोस्तों दूसरे नंबर पर आता है आपका iit delhi. तीसरे नंबर पर कौन आता है? तो दोस्तों तीसरे नंबर पर आता है iit मुंबई। लेकिन दोस्तों अगर हम लोग IIT चेन्नई की बात करें तो इसकी फीस करीब होती है नौ लाख रुपए पूरे कोर्स की। IIT delhi की बात करें तो साढ़े आठ लाख फीस होती है। IIT मुंबई की करीब इतना ही होती है। लेकिन अब हम लोग जान लेते हैं कि सबसे कम कौन से IIT की फीस होती है। तो दोस्तों वो है IIT रोपड़। IIT रोपड़ पंजाब, इसकी फीस सबसे कम होती है बाकी सबके कंपेरिजन में। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि फ़ीस तो कम होती है, लेकिन ये तो बताओ कि फ़ीस कितनी होती है। तो दोस्तों इसकी फ़ीस होती है मात्र पाँच लाख रुपए होती है जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। पूरे साल का मैं बता रहा हूँ, ट्यूशन फीस, हॉस्टल फीस सब कुछ इसमें इंक्लूड है। चार साल में आपके पाँच लाख रुपए लगेंगे। और अगर वहीं पे हम लोग एससी और एसटी कैटेगरी की बात कर ले तो इनकी दोस्तों इनकी फ़ीस होती है नब्बे हज़ार रुपये पूरे कोर्स में सब कुछ मिलाकर। ये फ़ीस थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि रैंकिंग के अकॉर्डिंग और जो भी चार्जेस है थोड़े बहुत ऊपर नीचे होते रहते हैं। तो I hope दोस्तों अब आपको पता चल गया हो कि सबसे कम फीस कौन से IIT की होती है। लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके ज़रूर बताइए, और कमेंट करके ये भी बताइए कि आपका फेवरेट IIT इंस्टीट्यूट कौन सा है, IIT Bombay, IIT Delhi, IIT Chennai या फिर कोई और। कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करके चैनल जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को शेयर भी कीजिए। आप सभी ने इस वीडियो को देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।